29 अक्टूबर साल 2020 यानी गुरुवार को सरकार का एक और बड़ा ऐलान सामने आया है, जिसमें ये बताया गया है कि आज से भारत में पूरी तरह से काम करना बंद कर देगा PUBG mobile app. PUBG mobile को पिछले महीने भारत में 117 चीनी ऐप्स के साथ बंद किया गया था, जिसमें PUBG मोबाइल और PUBG मोबाइल लाइट दोनों ही शामिल थे। आपको बता दें कि सरकारी आदेश के बाद PUBG मोबाइल को गूगल प्ले स्टोर और ऐप स्टोर से हटा दिया गया है। गुरुवार की देर शाम PUBG मोबाइल ने अपने फेसबुक पेज पर यह घोषणा की है कि 30 अक्टूबर साल 2020 यानी आज से टेंसेंट गेम द्वारा भारत में सभी यूजर्स के लिए PUBG मोबाइल नॉर्डिक मैप और PUBG मोबाइल लाइट दोनों के लिए सभी सेवाएं और एक्सेस खत्म कर दी जाएंगी। हालांकि ये गेम उन लोगों द्वारा अभी भी खेला जा सकता था जिन्होंने इसे अपने फ़ोन में पहले से ही इंस्टॉल किया हुआ था, लेकिन अब PUBG मोबाइल ने ये घोषणा की है कि ये ऐप भारत में आज से ही पूरी तरह से काम करना बंद कर देगा। इसी के साथ PUBG मोबाइल ने यह भी हाईलाइट किया है कि उसने ही यूज़र प्राइवेसी और डाटा को प्रोटेक्ट किया हुआ है। भारत सरकार ने PUBG मोबाइल और दूसरे चीनी ऐप्स को भी प्राइवेसी और सिक्योरिटी संबंधी खतरों के चलते ही बैन किया था। अब आप देख सकते हैं कि भारत में PUBG प्रेमियों की चिंता ऐप बंद होने के बाद बढ़ती चली जा रही है, लेकिन घबराइएगा नहीं, हम आपको बताएंगे एक ऐसा तरीका जिसको देखकर आप अपने फ़ोन में फिर से PUBG को इंस्टॉल कर सकते हैं।
सबसे पहले फ़ोन में गूगल प्ले स्टोर ओपन कीजिए, फिर इसमें सोलो वीपीएन Download कीजिए। इसके बाद ऑप्शंस आएंगे बहुत सारे, जिसमें से हमें साउथ कोरिया लोकेशन को सेलेक्ट करना है। उसको कनेक्ट कीजिए। देखिए यहाँ पे कनेक्टिंग चल रही है। अब इसको मिनिमाइज़ करके फ़ोन की सेटिंग ऑन कीजिए। और इसमें ऐप्स को ऑन कीजिए। इसके बाद मैनेज ऐप्स में प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद डाटा क्लियर कर दीजिए। इसके बाद फिर से गूगल प्ले स्टोर ऑन कीजिए। इसमें PUBG केयर को Download कीजिए। आप देख रहे हैं हमने इसमें PUBG केयर टाइप किया है, जिसके बाद अभी हम इसको Download करेंगे। देखिए यहाँ पर इंस्टॉल का ऑप्शन आ गया है। दोस्तों इस तरीके से हम दोस्तों इस तरीके से आप इस गेम को दोबारा से अपने फ़ोन में खेल सकते हैं।
उम्मीद है दोस्तों आप सभी को ये स्टोरी पसंद आई होगी। अब मुझे दीजिए इजाज़त, फिर मिलते हैं एक न्यू स्टोरी के साथ। तब तक के लिए बने रहिए Arth Parkash TV के साथ।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।